So guys welcome back to another video. तो इस वीडियो में भी आपको हिप हॉप का अपडेट्स दूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। तो न्यूज देने से पहले आपको बता दूं, AKB भाई का जो ट्रैक आने वाला था डोंट लाई टू मी, वो ट्रैक यूट्यूब पर ऑफिशियल म्यूजिक वीडियो के साथ आ चुका है, जिस ट्रैक का म्यूजिक प्रोडक्शन और वीडियो प्रोडक्शन बहुत हाई लेवल का किया गया है और ट्रैक का वाइब भी मुझको बहुत अच्छा लगा। तो आप लोग जाओ जाके वीडियो को चेक करो, लिंक आप लोगों को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपडेट्स की तरफ। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे बेला भाई के बारे में। तो आपको पिछली वीडियो में बताया था बेला भाई बहुत सारे स्टोरीज डाले थे, तो आप लोगों ने अगर नहीं देखा तो जाके वीडियो चेक कर लेना। तो कलमिंग भाई उसी स्टोरी को शेयर करते हुए अपने स्टोरी पे लिखे थे, दिल के बाद बोल दी स्टोरीज पे कोई तो है जो आवाज उठा देता है बिना चाटे। और जिसके बाद लिखे थे ये अंधे फैन बाद में समझ जाएगी कौन रियल है और कौन फेक है। मर जाऊंगा पर ना ही झूठ के साथ दूंगा ना ही चाटूंगा। बाप ने बोला था बेटा बस कभी गलत ना करना ना सहना और ना किसी के आगे झुकना। और जिसके बाद बेला भाई और एक स्टोरी पे लिखे थे अब कुछ नहीं बोलूंगा, कसम से कुछ नहीं बोलूंगा, मर जाऊंगा पर कुछ नहीं बोलूंगा, मैं खुश हूँ बैड इमेज रख के, कम से कम रियल तो हूँ। इंडियन हिप हॉप को शेड देखना पसंद है भाई, दहाड़ सुनना अच्छा नहीं लगता इन्हें। क्या करूं मैं हिप हॉप करके ब्रो, जब फ्रीडम ही नहीं है कुछ बोलने का। Done with Indian hip hop, जिसे सुनना है वो मुझे सुने, बाकियों को Ram Ram. I am done, hashtag खो दिया एक और आर्टिस्ट। और जिसके बाद बेला भाई अपने ट्रैक का भी अनाउंस किया है जिसका नाम है चैंपियन, जो कि देखने को मिलेगा सेकंड नवंबर को। अभी देखते हैं ये ट्रैक कैसा होता है। तो चलिए अभी हम लोग बात कर लेंगे इक्का भाई के बारे में। तो इक्का भाई अपने स्टोरी पे लिखे थे we should also respect everyone hard work and hustle no matter it's commercial और an underground artist. I always give respect to all the artist no matter what, but if someone start judging you without knowing you truly sounds fake to me. I have never asked for favor, neither provided. I would never appreciate people commenting on my journey. I pay my bills and take care of my family on my own. At last, I would say commercial music also need lot of hard work and commitment. Everyone who know me truly knows the truth. And when someone pokes you unnecessarily, looks pretty unethical. Respect for respect always. तो शायद से ये जो स्टोरी है इक्का भाई का, इससे krsna भाई को रिप्लाई किया गया है कमर्शियल वाला लाइन पे। तो आपका इस मैटर पर ओपिनियन क्या है comment में जरूर बताना। तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे emiway भाई के बारे में। तो आप लोग जानते हो दो तीन दिन पहले emiway भाई अपना जो ट्रैक है Machayenge 4, जो कि डिस्ट्रैक्ट था krsna भाई के लिए, उसको प्राइवेट से पब्लिक कर दिए थे फिर से। लेकिन आप लोग आप जाके चेक करोगे उनका चैनल पे तो आप लोगों को Machayenge 4 डिस्ट्रैक्ट नहीं मिलेगा, शायद फिर से प्राइवेट कर दिया है emiway भाई ने। तो इसका रीजन तो मुझे पता नहीं, देखते क्या निकल कर आता है। तो चलिए अभी हम लोग बात करेंगे रफ्तार भाई के बारे में। तो रफ्तार भाई अपने स्टोरी पे लिखे थे बी डे आ रहा है बड़ा डे। तो आप लोग जानते हो अगले महीने रफ्तार भाई का जन्मदिन है, तो शायद से उसी दिन हम लोगों को रफ्तार भाई का कोई ट्रैक देखने को मिल जाए। तो अभी हम लोग बात करेंगे कर्मा भाई के बारे में। तो कर्मा भाई का एक ट्रैक आने वाला है जिसका नाम है नरमाहट फ्री स्टाइल, जो कि कलमकार सीजन का दूसरा ट्रैक है और ट्रैक हम लोगों को सेकंड नवंबर देखने को मिलेगा। तो अभी देखते हैं कर्मा भाई का ये ट्रैक कैसा होता है। सो गाइस इस वीडियो में तो इतने ही, मिलता है आपसे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.